सीलिंग फ़ैन रिपेयरिंग करने के बाद मिस्त्री आपसे ज़्यादा पैसे यह कह करके ले लेते हैं कि इसमें कॉपर वाइंडिंग की मोटर डाली गई है। कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर महँगी आती है और सिल्वर यानी कि एल्युमिनियम वाइंडिंग वाली मोटर सस्ती आती है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि सिल्वर वाइंडिंग वाली यानी कि सस्ती वाली मोटर डाल करके आपसे महँगा ज़्यादा पैसा ले लेते हैं कॉपर वाइंडिंग की मोटर बता करके। आप पहचानना नहीं जानते कि कौन सी सिल्वर वाली मोटर है, कौन सी कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर है और आप पैसे ज़्यादा दे देते हैं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सिल्वर वाइंडिंग वाली मोटर को कैसे पहचानना है, कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर को कैसे पहचानना है। देखिए, यह पंखे की मोटर है जो कि सीलिंग फैन में लगी होती है। सबसे बड़ी पहचान यह होती है कि जब इसको आप ओपन करेंगे तो इसको ऐसे टच करेंगे हाथ से ना, ये टाइट नहीं रहेगा, ढीला रहेगा। ऐसे हाथ से टच करेंगे, थोड़ा सा दबाएंगे तो यह वायर दब जाएगा। ये देखिए, इसको दबा रहे हैं, यह सिल्वर वाइंडिंग वाली मोटर है यानी कि सस्ती वाली मोटर है। अब हम आपको दिखाते हैं कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर कैसे आपको पहचानना है। सबसे पहले तो कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर में जो तार निकले होते हैं तीन ठो कनेक्शन के लिए, वो कॉपर के ही लगे होते हैं। कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर में कॉपर के ही तार लगे होते हैं। ये सबसे पहले आपको पहचानना है। आप कैसे पहचानेंगे कि कॉपर कैसा होता है, सिल्वर कैसा होता है, वे भी बताऊंगा आपको, लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो। ये जो वायर आप देख रहे हैं ना, इसमें देखिए कॉपर का कनेक्शन हुआ है। ये जो तीन तार निकले हुए हैं कॉपर के हैं और वाइंडिंग इसकी सिल्वर में हुई है। कभी कभार ऐसा होता है, लेकिन अधिकांश मोटरों में कॉपर के वाइंडिंग वाली मोटर में कॉपर के तारों से ही कनेक्शन हुआ रहता है और सिल्वर वाइंडिंग में सिल्वर वाइंडिंग वाली वायर का ही प्रयोग हुआ रहता है। इसको साइड में रखते हैं। अब नई मोटर को आपको दिखाते हैं। सबसे बड़ी पहचान यही है कि आप इसको जब ऐसे दबाएंगे मोटर को, वायर को, तो थोड़ा सा ढीला वो होगा और ऐसे देख करके उबड़ खाबड़ समझ में आ रहा है तो वह सिल्वर वाइंडिंग होगी। ये देखिए, ये कॉपर वाइंडिंग की मोटर, देखिए इसकी फिनिशिंग आप देखिए कैसा है। ऐसे आप टच करेंगे ना, बिल्कुल हार्ड रहेगा, हाथ से दबाने पर वायर दबेगा नहीं, ये वाला बिल्कुल हार्ड है। और बात करें इसके कनेक्शन के जो वायर हैं, ये भी कॉपर के हैं। ये देखिए, अब कॉपर लाल होता है और सिल्वर सफ़ेद होता है। इसको रखते हैं, अब देखते हैं सिल्वर वाली। इसकी फिनिशिंग अच्छी रहेगी, हाथ से दबाएंगे दबेगी नहीं, और इसमें जो कनेक्शन रहेगा कॉपर वाले वायर से हुआ रहेगा। अब इसमें देखिए, यह सिल्वर वाइंडिंग वाली मोटर है। अब सिल्वर के वायर को कैसे आप पहचानेंगे, यहाँ पर देखिए कनेक्शन निकला हुआ है, ये सफ़ेद कलर का दिख रहा है, यह सिल्वर है यानी कि एल्युमिनियम, और उसमें कॉपर वाइंडिंग वाले में देखिए लाल है। यह है कॉपर, जिसको तांबा कहते हैं, तांबा वाला महंगा आता है, ये सस्ता आता है। यहाँ पर देखिए पहचान, ये लाल है और ये देखिए लाल यानी कि भूरे कलर का है। अब इसको भी रखते हैं साइड में और अगली पहचान आपको बताते हैं। पुरानी मोटर से आपको बताएंगे।
खरोंच करके दिखाएँगे आपको कौन सा लाल होता है, कौन सा सफ़ेद होता है। नई मोटर को आपको खरोचना नहीं है, केवल ऐसे ही पहचान लेना है। ये कनेक्शन वाली लीडें देख करके, उसके वायर को देख करके, या फिर उससे आप कंफर्म कर लें कि इसमें सही में आप कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर डाले हैं या फिर सिल्वर वाइंडिंग वाली मोटर डाल करके कॉपर वाइंडिंग का पैसा ले रहे हैं। बहुत बार आप ऐसे इसको बाहर से देख लेते हैं, तांबा जैसे दिखता है और आप बोलते हैं हाँ तांबे की मोटर इसमें डाली हुई है, जबकि आपको ऐसा नहीं करना है। आपको इसके ऊपर पानी चढ़ा होता है तांबे जैसा, तब ऐसा दिखता है। देखिएगा ये तांबे के तार को हम खरोंचेंगे, ये देखिए तांबा का तार है, कॉपर जिसको बोलते हैं, देखिए लाल दिख रहा है, देख रहे हैं भूरा, भूरे कलर का दिख रहा है। और इस वाले का देखिए ये सिल्वर का है, aluminium का है, इसको देखिए ये सफ़ेद है, इसको निकाल रहे हैं सफ़ेद दिख रहा है। ऐसे ही पहचाना, ये aluminium है, सिल्वर, इसको सिल्वर कहते हैं। और ये इसमें देखिए अभी जो बाइंडिंग वाला तार है उसको भी खरोंच करके दिखाएंगे आपको। ये देखिए सिल्वर है, सिल्वर जैसा कि हम बताएं कि सफ़ेद दिखता है। देखिए इसको खरोंच रहे हैं, इसके ऊपर का पेंट छोड़ दिया, ये सफ़ेद हो गया। इसी तरह से आपको भी पहचानना है। देख रहे हैं ये इस तरह से सफ़ेद निकल आया है, जबकि आप कॉपर के वायर को इस तरह से खरोचेंगे तो सफ़ेद नहीं निकलेगा, वो ब्राउन कलर का, जैसा कि इसका कलर ऊपर से दिख रहा है, पेंट चढ़ा हुआ, इस कलर का निकलेगा, हल्का लाल यानी कि ब्राउन कलर, भूरे कलर का। अब इसको भी खरोंच के देख लेते हैं। यह कॉपर की मोटर ख़राब हो गई है, इसको आपको दिखाने के लिए खरोंच रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये खरोंच रहे हैं ना, तो उसी कलर का निकल रहा है। देखिए सफ़ेद नहीं है, आपको ऐसे कैमरा में दिख रहा होगा लेकिन सफ़ेद नहीं है। ये तो लास्ट वाली पहचान है, इसको आपको खरोंचना नहीं है, नई मोटर को आपको ख़राब नहीं करना है। इस तरह से आप पहचान सकते हैं कि कौन सी कॉपर की है, कौन सी सिल्वर की मोटर है।